hello guys, कैसे हो आप सभी। जैसे कि आप सभी अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो, इस टाइम पे मैं अपने डिवाइस में android 14 की स्टॉक रोम को यूज़ कर रहा हूँ या फिर बोलो तो कस्टम रोम को यूज़ कर रहा हूँ। गाइस, अगर आप भी अपने डिवाइस में android 12, 13 या फिर 14 को यूज़ कर रहे हो तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको आपके डिवाइस के अंदर जो इस प्रकार का QS Panal है इसके लिए कमाल का magisk module बताने वाला हूँ, जो कि मैजिस्क, Kernel Su और ए पैच तीनों के अंदर working है। तो गाइस सिंपली सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि वर्क क्या करता है मेरे आज के इस वीडियो वाला magisk module. तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करना है, जैसे कि मैंने Telegram को कर लिया है। अब आपको आपके मोबाइल को कुछ इस प्रकार से करना है, जैसे कि स्क्रीन पे आप देख सकते हो। अब गाइस आपका जो QS Panal है आप उसे एक बार ओपन करके देखो। जैसे कि स्क्रीन पे आप देख रहे हो, मेरे पास जो QS Panal है वो कुछ इस प्रकार से दिख रहा है, जिसके अंदर इधर तो मुझे ये क्यूएस टोंगल देखने के लिए मिलते हैं, यानी कि इनको यूज मैं कर सकता हूँ। यहाँ पर मुझे नोटिफिकेशन पैनल देखने के लिए मिल रहा है। अब गाइस आप अपने डिवाइस को एक बार ऐसा करके देखें, जैसे कि स्क्रीन पे आपको मैं एक स्क्रीनशॉट दिखा रहा हूँ, वैसे आपको आपका QS Panal देखने के लिए मिलेगा। लेकिन गाइस मेरी आज की इस वीडियो को फॉलो करने के बाद अगर आप अपने डिवाइस में android 12, 13 या फिर 14 को यूज़ कर रहे हो तो आप कुछ इस प्रकार के QS Panal को यूज़ कर सकते हो। वैसे गाइस मैं आपको बता दूं कि इस magisk module के ऊपर मैं पहले वीडियो बना चुका हूं, लेकिन अब इसका अपडेट आ चुका है। जैसे कि सबसे पहले आप देखिए, आपके डिवाइस में जो ब्राइटनेस स्लाइडर है वो आपको सक्सेसफुली working देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ से आप सेटिंग बार वगैरह के अंदर जा सकते हो, ऑटो ब्राइटनेस को यूज कर सकते हो। जैसे कि आप सभी स्क्रीन पे देख सकते हो, सभी टॉगल के अंदर आपको कोई भी कटआउट वगैरह देखने के लिए नहीं मिलता। इसी के अलावा मैं आपको एडिट वगैरह करके दिखा देता हूँ। ये देखो, इसके अंदर भी आपको कोई प्रॉब्लम वगैरह देखने के लिए नहीं मिलता। यानी कि गाइस पहले जो magisk module था उसके अंदर जितने भी बग्स वगैरह थे वो सभी फिक्स कर दिए गए हैं इस magisk module के अंदर। इसी के अलावा जो नोटिफिकेशन पैनल है इसके अंदर भी आप देखो आपको किधर भी कटआउट वगैरह देखने के लिए बुरा वाला देखने के लिए नहीं मिलता। इसी के अलावा मैं आपको दिखा देता हूँ नोटिफिकेशन के अंदर भी आप यहाँ से एडिटिंग वगैरह कर सकते हो। जैसे कि ये देखो, मैं इसके अंदर क्लिक वगैरह करके रखता हूं तो ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर working देखने के लिए मिल जाते हैं, कोई भी प्रॉब्लम वगैरह देखने के लिए नहीं मिलती, जैसे कि स्क्रीन पे आप देख सकते हो। तो गाइस चलिए मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, इस टाइम पे मैंने जो न्यू QS Panal को इनेबल कर रखा है सबसे पहले इसको रिमूव कर देता हूँ और फिर मैं आपको बताता हूँ कि आपको क्या कुछ करना होगा। जैसे कि गाइस अब आप सभी अपने स्क्रीन पे देख सकते हो, मैंने अपने डिवाइस में जो QS Panal है उसको डिफॉल्ट कर दिया है। मुझे नीचे नोटिफिकेशन देखने के लिए मिलते हैं, यहाँ पर ऊपर की तरफ ये क्यूएस टॉगल देखने के लिए मिल जाते हैं। अब गाइस मैं आपको बताता हूं कि न्यू QS Panal को कैसे इनेबल करना है, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये मेरा Telegram चैनल है जिसके अंदर 6200 प्लस मेंबर्स है। अगर गाइस आपको root related, custom ROM related, Realme, Xiaomi, Poco devices के अंदर कोई भी हेल्प वगैरह चाहिए तो आप यहाँ पर आ सकते हो। अगर आपने अपने डिवाइस को रूट कर रखा है, अगर आपने अपने डिवाइस को रूट करना है तो आपको यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है Magisk root custom recovery related, तो यहाँ पर जरूर आ जाना। अब गाइस आपको क्या करना है, सिंपली अगर आपको हमारा न्यू QS Panal चाहिए तो सिंपली आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर जाना है, जहां पर आपको ये वाला magisk module देखने के लिए मिल जाएगा।
जिसका नेम है बेटर क्यूएस। ये सिंपली चौदह के बी की फाइल है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा छोटी फाइल है। उसके बाद में गाइस आपको क्या करना है, आप अपने डिवाइस के अंदर मैजिस्क या फिर कर्नल एसयू जिसको भी यूज़ कर रहे हो रूट के लिए, सिंपली उसको ओपन करना है। जैसे कि स्क्रीन पे देख सकते हो इस टाइम पे मैं कर्नल एसयू को यूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद में आपको क्या करना है, मॉड्यूल के सेक्शन के ऊपर जाना है, इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज के ऑप्शन के ऊपर जाना है। यहाँ पर जाने के बाद गाइस मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर जो QS Panal वाला magisk module दिया है उसको सिंपली फाउंड करना है, क्लिक करना है, ये आपके डिवाइस में अपने आप इंस्टॉल हो जाएगा। कुछ ही सेकंड्स के अंदर गाइस जैसे आपके डिवाइस में ये वाला magisk module इंस्टॉल हो जाए, आपको सिंपली आपके डिवाइस को रिबूट कर देना है। अब गाइस जब तक मेरा डिवाइस रिबूट हो रहा है आप वेट कीजिए। वेट कर रहे हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। जैसे मेरा डिवाइस रिबूट होता है मैं आपको बताता हूँ कि क्या कुछ चेंजेस देखने के लिए मिलते हैं। जैसे कि गाइस स्क्रीन पे आप देख सकते हो हमारा डिवाइस रिबूट हो चुका है। अब आपको सिंपली क्या करना है, आपके डिवाइस की QS Panal के अंदर जाके ऑटो रोटेशन को ऑन कीजिए। उसके बाद में किसी भी एप्लीकेशन को ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, आपके डिवाइस में जो QS Panal है उसको चेक करना है। वो कुछ इस प्रकार से ऑसम हो चुका होगा जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो। इसके अंदर आपको अभी तक तो कोई बग्स वगैरह देखने के लिए नहीं मिलेंगे। अब गाइस मैं आपको फिर से बता दूं कि अगर आपको root related, custom ROM related कोई भी हेल्प चाहिए तो हमारा जो Telegram चैनल है Mobile Tech updates वाला, इसको जरूर ज्वाइन कर लेना। और अगर आपको वीडियोस चाहिए तो मेरा जो ये यूट्यूब चैनल है Mobile Tech updates, इसको जरूर सब्सक्राइब कर लेना। बाकी गाइस मुझे नीचे कमेंट करके बताना कि आपको ये वाला magisk module कैसा लगा। चलिए मिलते हैं हमारे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टाटा।